पंजाब में प्रेजडेंट रूल लगाने की साजश की जा रही है पंजाब में माइनारटी रूल है जहां जहां माइनारटी में है वहां वहां लोक तंतर नहीं सेंटर की सरकार शड्यंत्र करती है शड्यंत्र पहले पहले लॉएंड ओर्डर की प्रॉब्लम क्रियेट की जाती है फिर उसके बाद उसे दबाने के प्रयास में क्योंकि कुछ किया नहीं दिखाने को कुछ नहीं फिर कहते हैं हमने शांत कर दिया मैं कहता हूँ पंजाब को कमजोर करोगे खुद कमजोर हो जाओगे पंजाब को कमजोर करके कोई सरकार टगड़ी नहीं हो सकती यह नवजोर सिद्धू अपने परिवार के लिए नहीं लड़ रहा आज संस्थाए गुलाम है सतर पचतर साल पहले राहुल गांधी प्रियांका गांधी चो चेटान की तरह नवजोर सिद्धू के साथ खड़े रहे हैं उनके पूरवजों ने इस देश को आजाद कराया पंडे जवालाल नेरू मौलाना आजाद सर्दार पटेल लाला लजबत रहे हैं कितने नाम गुनू सरवापली राधकृष्णन आज उन पूरवजों की प्रेणा लेके राहुल गांधी राहुल गांधी आज लोक तंतर की बेडियां काट रहा है संस्थाओं की बेडियां काट रहा है आज शेर की तरह एक दहाड है पुरे धेश में दहाड है उस सत्य की आवाज को दबाने की कोशिश की जा रही है और जब शेर धारता है तो अमेरिका जर्मनी पूरी दुनिया में वह आवाज हर तरह से बूझ रही है डिबेट और डिसेंट यह डेमोक्रेसी के एसेंस है एसेंस कि तुम से अगर कोई रग नहीं मिलती तो वो पार्लेमेंट में बोलेगा और बताएगा ओपोजिशन का रोल है यह तुम तुम्हारे शब्दावली अरे मेरे मेरे दोस्त तुमने क्या-क्या नहीं बोला फिर तुम करो तो नियारी लीला कोई और करे तो कैरेक्टर ढीला यह कहां का इंसाफ है इंसाफ नाम की चीज नहीं रह गई कोई कॉंस्टिचूशन को लो अपना गरंथ मानता हूं मैं कॉंस्टिचूशन में आता है इक्वालिटी सबका साथ और सबका विकास कहने को तो यह है पर किया किसी गरीब तक लोगों की ताकत पहुंचेएल डेमोकेसी का मतलब है पूछो जो न्याये है न्याये एक ऐसी संस्था है न्याये की संस्था इलेक्शनों की संस्था, इलेक्शन कमिशन है, जो उच्छ नियाए पालिका है, वो सबसे बड़ी संस्था है, Constitutional Assembly में, अम्बेटकर साहब, महात्मा गांदी, पिच्छे हो में तरह कोई ना हो, कोई ना यार खड़े या, अम्बेटकर साहब, महात्मा गांदी, जो कर रहे हैं, पंजाब जो थोड़े बच्छे हैं नहीं कर रहे हैं, मैं अपने लिए नहीं कर रहे हैं, देही दाद लोंगा, संस्थाएं, यह संस्थाएं पवित्र थी, Constitution की जो वैल्यूज हैं, वो है Constitution की ताकत, वो संस्थाएं आज गुलाम हैं, वो संस्थाएं, आज दो लोगों की सुनती हैं, छे लोगों की सुनती हैं, ज्यादा नहीं, उन संस्थाओं को लोग भलाई के लिए काम करने के लिए नहीं, उन संस्थाओं को रवड के गुड़े बना दिया गया है, और रवड के गुड़े चाबी दे के छोड़ दिये गये हैं, मैं घबराता नहीं हूँ, मौत से मैं डरता नहीं हूँ, क्योंकि जो मैं कर रहा हूँ और में आपको कहता हूँ मेरी वाइफ कैंसर से पीड़ित थी, चुट्की लेता, तो ये नहीं होता, मैं आज भी इन में बघवाम देखता हूँ, और मैं आपको कह रहा हूँ, छाथी तुलोक, यहार पर चिटीर सब्दाएं अब बीखना कोई धार्म से वड़ा रही है अरज अ से अम बेट कर सर्किजिश्ञ का मतलब होता है हम प्रिवार हैं अलग इनयों हे अलग लोग हैं अलग लग क्लुक्टर हैं हमारे लेकिन हम परिवार की senza में बजेए हैं उस परिवार की एक्ता को तोड़ा जा रहा है और उस परिवार की एक्ता का रखवाला रहुल गांदी है मैं चत्तान की तरह इस मुसीबत के टाइम में हर कॉंग्रस के वरकर के साथ प्रियांका गांधी के साथ राहूल गांधी के साथ खड़ा रहूंगा और दूसरी बात दूसरी बात इनके पास दिखाने को कुछ नहीं है पंजाब में पताएं पंजाब के लिए क्या किया है कुछ नहीं राष्ट धर्म यही कहता है कि पंजाब के लोगों के लिए अगली पीड़ी के लिए यह सत्य बोले जाएं जहां जहां माइनॉरिटी है जहां जहां हिंदुत्व का इजंडा चलता नहीं कश्मीर में मुस्लिम भाई मुख्यमंत्री बनता है यहां सिख मुख्यम पंजाब के लोग कहते हैं पंजाब ना हिंदु ना मुसल्मान पंजाब जीवे गुरादे नाम और वो गुरुओं के नाम जीने वाला पंजाब उसके परिवार को तोड़ा जा रहा है वोटों की पोलराइजेशन के लिए मैं जिन्दगी में एक बार मरूंगा बार बार क जेल में डालो और मैं आज आपको कह रहा हूँ इतिहास गवाह 323 में आज तक 323 में किसी ने हफ़ता कैद नहीं का थी हफ़ता कैद और कभी आज तक रिव्यू नहीं हुआ तो सिदू सिदू क्यों आया जेल में सिदू जेल में इसलिए आया कि वह संस्थाएं मेरे पूर जो ने स्थापित किया था और वो संस्थाएं उनकी हिज्जत करने के लिए नवजोग सिंग सिद्धू इस जेल में आया एक बार भी उफ नहीं की हर रोज कोई ना कोई लोग तंतर नहीं शड़यंतर होता था जील के अंदर सर आपके सामने ही आज क्या हुआ सरकार वेट कर रही थी कि टीवी वाले कब जाएं सत्य सुनने का माता नहीं और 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 यह लोग कब जाएं कॉंगरस का कारे करता कोई बरफ की डली नहीं है पिखल जाएगा खड़े हैं वो आज भी खड़े हैं वो इसलिए मैं कहता हूं कि जो सत्य की अवाज है वो बिल्कुल सही है